शुबत हैं बच्चों, मैं आपके रिनका टीचर, आज मैं आपको हिंदी पढ़ाने आई हूँ, आज हम अध्याय चार तीन अक्षर वाले शब्द भाग दो देखेंगे, भाग एक में देखा हमने कैसे तीन अक्षर शब्द बनते हैं और उसका अर्थ, आज हम आगे बढ़ पांच शब्दों से बने बिना मात्रा वाले वाक्य, भरत नहर पर टहल, चल, नहर पर मत टहर, नहर पर तुम मत टहर, मत रुकना, कलश भर कर घर चल, कलश भर कर कलश में क्या पढ़ते हैं? पानी पढ़ते हैं कलश भर कर चल मदन घर चल कर पढ़ जैसे कि हम किताब पढ़ते हैं ऐसे ही घर चल कर पढ़ने के लिए कह रहे हैं इस सडक पर मत तहल अब घर चल कर पढ़ अब घर चल कर पड़ देखे हर एक वाक्य में पांच पांच अक्षर होते हैं अमन शहद मत चक अमन शहद मत चक इधर सड़क पर मत तहल च शब्दों से बने बिना मात्रा वाले वाक्य सब सच कर कटक शहर गए सब सच कर सच कर यनि अलंकर करकर कटक कटक शहर ओके यहां एक शहर का नाम है कटक वहाँ पर क्या होते हैं जाते हैं गए आमन मदन बस पर चड़ गए आमन और मदन क्या करें बस पर चड़ कर गए मदन टहर मत नहर तक चल मदन अब मत रुकना मत टहर नहर तक चलो इदर उदर मत बटक घर चल कुछ बच्चे यहां वहां जाते हैं इसलिए इदर उदर मत बटक ना सीधे क्या करना है घर चलो आगे तीन अक्षर वाले शब्द देखे तीन अक्षर वाले कौन सा शब्द है नमक जो हम नमक नमक सब को मालूम है हम खाने में क्या डालते हैं खाना बनाने के समय नमक डालते हैं नमक डालने से खाना स्वादिष्ट बनता है शहर शहर हम बैंगलोर शहर में है महल मैसुर में बहुत बड़ा राज महल है भजन जब हम सुभ़ शाम मंदीर चाते हैं तबी वहाँ पे क्या होता है भजन होता है हम कई लोग घर पे भजन करते हैं शहर हर बच्चे को बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वहाँ बहुत मीटा होता है सडक हमें सडक पर चलने पर जादा ध्यान देना चाहिए क्योंकि जादा गाड़ी सडक पर चलती है सडक पार करने के समय भी ध्यान देना चाहिए टहर हमें गाड़ी आने सड़क पर जाते समय अगर गाड़ी आ गई तो टहरना चाहिए टहरना चाहिए नहर नहर यहा एक पानी का स्थान है जैसे हम नहर पर जाने के ताइम बहुत outनी बरसनी चाहिए पर पिसल गया तो क्या होता है नहर में यानि पानी में गिर सकते है महग आज अपनी माता जी अच्छा से खाना बनाया है उसका महग भूत सुन्दर सा आ रहा है और फूल का महग सबको मोह लेती है सबको पसंद आती है आखिर में पड़ हम इस अध्याय चार को अच्छा थरसे पढ़ना चाहिए इसलिए बच्चों तुम भी इस अध्याय चार को ठीक से दो बार अच्छे से पढ़ कर याद कीजिए मैं आपको और नए अध्याय के साथ अगले हपते मिलूंगी धन्यवाद